Hello everyone, I attend Trader Family में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि SEBI ने एक बहुत ही जबर्दस circular जारी किया है और उसकी complete जानकारी आपको बताने वाला हूँ आपके पास कई बार ऐसी situation आई होगी कि आपने कोई trade खरीदा हो और broker है अपनी मनमार्जी से कोई भी extra charge नहीं कर पाएंगे complete जानकारी वीडियो के अंदर मिलने वाली है आपसे request एक ही है कि channel को subscribe कर लीजिए और वीडियो को पूरा देखेगा तो यहाँ पे आपको पता होगा कि जब आप कोई भी trading करते हो तो यहाँ पे आपके पास brokerage लगता है security transaction charge है, action charge है clearing charges है, GST है, sebi charge है, stamp duty तो यह सारे प्रकार के charges लगते हैं उसके अंदर अब उसमें देखो कि जो brokerage है वो तो होता है broker का और बाकी जो यह अलग charges है यह जाते है government के लेकिन अब तक क्या हो रहा था कि clients के पास में कई बार यह होता था कि जो broker है मान लीजिए उसके अंदर आपने कोई सोदा लिया है, तो उसमें क्या होता था कि broker अपनी मनमर्जी से कई बार आपने जो सोदा लिया उस time पे उसका भाव कुछ अलग होता है और आपके पास में जब settle होके आता है तो उसका भाव कुछ अलग होता था फिर उसके बाद में security transaction charges भी कई बार गलत तरीके से वसूल लिये जाते थे और government के charges भी है वो भी broker है वो गलत तरीके से ले लेता था था, क्योंकि वो जब settlement करता है, contract note बनाता है तो रात में, क्योंकि आप वहाँ पे ही payment जमा होता है आपका broker का ही जिम्मेदारी होती है कि आपसे सारे charges ले तो फिर लेने के बाद में वो आगे जमा करवाते थे, तो यहाँ पे वो broker आपसे अलग charges ले करके आगे government को अलग charge देते तो यहाँ से आपको loss हो रहा था तो कई clients ने क्या किया था कि SEBI के पास में सिकायत भी की थी और उनकी कहा था कि जो rate तै की गई है, उनके मुकाबले ज़्यादा brokerage वसूली करते हैं broker है, और कई बार सरकारी जो charges होते हैं, regulator यानि SEBI के charges होते हैं, STT होती हैं, इनको भी ज़्यादा ले लिया जाता था तो अब exchange से यह जो चीज हो रही थी, कई साल से हो रही थी तो इस चीज के उपर clients हैं वो exchange और SEBI से पिछले साल से ही बात कर रहे थे और पिछले साल से ही SEBI सब चीजें के, सब चीजों को हित में आया है, देखो यहाँ पर क्या हो रहा था, brokerage और बाकी charge के अंदर transparency नहीं रखेगा, अगर कोई broker, यानि कि जो भी brokerage लग रहा है, कितना brokerage लग रहा है, और कौन-कौन से charges लग रहे हैं, वो आपको broker, आपके buying screen, जैसे ही आप buying order जाते हो, चाहिए आप web platform पे जाओ, या फिर आपके mobile application पे जाओ, जिस time पे आप buy करते हो, उस time पे buying करने से पहले ही, बटन दबाने से पहले ही आपके सारी चीजें कि इतना brokerage लगेगा, इतना save charges लगेगा इतने other transaction charges लगेगे इतनी GST लगेगी, इतना अब buying करने से, तो broker के उपर अब penalty लगने वाली है और जो penalty है, उसका circular भी जारी कर दिया है कि आपका जो सोदा है, वो confirm होने से पहले ही broker है, वो आपको सारी charges के बारे में तुरंत बता दे, अगर जो broker है, वो जो आपका जो सोदा लगा रहे हो, या buying करने से पहले, आप screen पे गए हो, वहाँ पे सो नहीं करता है, कि मेरी जो आप मैं खरीद रहा हूँ, वहाँ पे कितना charges लगेगा, नहीं आपके सो हो रहा है, तो broker के उपर से भी है, वो 50,000 रुपय की penalty पेनल्टी लगाएगी, और ये जो नियम है पेनल्टी का, वो 31 मार्च से ही सुरू होने वाला है, यानि 31 मार्च से ही ये सब चीजे clear हो जानी चाहिए, अगर 31 मार्च से नहीं लागू करते हैं कोई भी broker, आपको दिखाना कि आपके कितने charges लगने वाले हैं सोधा डालने से पहले, trading screen पे तो उनके उपर penalty लग जाएगी और इसके अंदर एक और चीज होने वाली कि साथ दिन के अंदर कोई compliance नहीं है तो नए clients जोडने पर भी रोक लगा दी जाएगी अगर मान लिजिये penalty तो लगा ही रहा है जो exchange है या सेबी है broker के उपर और फिर अगर मान लिजिये कि वो सोन नहीं हो रहा है, साथ दिन तक सोन नहीं कर रहा है क्योंकि उनके system में गड़वड हो सकती है और उनकी information सेबी को या exchange को नहीं दे रहा है कोई broker तो यहाँ पे सेबी या exchange है उस broker के सभी जो segment है यानि कि जो FNO है या फिर उनकी जो मान लिजिये कि carry forward करते हैं या इंट्राइडे टेडिंग है या फिर वो नए clients के account open करवाते हैं सभी सुवीदा हैं उनकी suspend कर दी जाएंगी जब तक कि वो अपनी system को सुधार ना ले अपने system के अंदर ये सब चीजे लगा ना ले तो ये जो information है बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि इसके अंदर आप जो सोदा ले रहे हो या कोई भी माल खरीद रहे हो उसके खरीदने से पहले ही आपको सब चीजे पता लग जाएंगी कि मेरा इतना तो इसके अंदर पैसा लगने वाला है और इतना मेरे charges लगने वाले है तो अब आपको clearly पता लग जाएगा कि मेरे total amount इतना कटने वाला है और इतना मेरे को है या नहीं है तो आप अपने इसाब से सोधा डाल सकते हो तो ये बहुत बड़ी चीज निकल के सामने आ रही है और ये जो सभी प्रकार के ट्रेडर है या इन्वेस्टर है उनके लिए भी बहुत सही चीज है तो आसा करता हूँ ये information आपके लिए बहुत ही अच्छी हुई है और आपको ये information आगे फाइदा भी देने वाली है तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और अगर आपने जिरोधा या एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे डिस्क्रिप्सिन में लिंक है जाकर के लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए और अपनी ट्रेडिंग की जर्णनी की सुरुवात कीजिए मिलते है नेक्श वीडियो में थैंक्यू वरी मच्च